नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अपन सार्क संगठन की बात करेंगे। सार्क जिसका दूसरा नाम है दक्षेस। जिस प्रकार दक्षिणी पूर्वी एशिया का संगठन है आसियान, सेम उसी प्रकार दक्षिणी एशिया का जो संगठन है उसका नाम है सार्क यानी दक्षेस। ये दक्षेस जो है इसका पूरा नाम है दक्षिणी एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। दक्षेस में देश शब्द का मतलब है दक्षिणी एशियाई, क्षे का मतलब है क्षेत्रीय, से का मतलब है सहयोग और संगठन, यानी दक्षिणी एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संगठन। और अंग्रेजी के अंदर इसका नाम है South Asian Association for Regional Cooperation. दोस्तों, सार्क की स्थापना 8 दिसंबर उन्नीस को हुई थी। इसकी स्थापना बांग्लादेश की राजधानी ढाका में हुई थी। 6 दिसंबर उन्नीस से 8 दिसंबर उन्नीस तक बांग्लादेश की राजधानी ढाका में सार्क देशों के सम्मेलन के लिए, सार्क की स्थापना के लिए एक शिखर सम्मेलन हुआ था। और इस शिखर सम्मेलन में 8 दिसंबर उन्नीस को सार्क का चार्टर पारित हुआ था। इस पर सात देशों ने हस्ताक्षर किए थे। इस प्रकार सात देशों के हस्ताक्षर के बाद 8 दिसंबर उन्नीस को सार्क की स्थापना हुई थी। ये सार्क सेम उसी प्रकार का संघ है जिस प्रकार दक्षिणी पूर्वी एशिया का संघ है आसियान। तो अब हम आगे बात करते हैं दोस्तों, सार्क की स्थापना के अंदर जो मुख्य योगदान रहा था वो बांग्लादेश के तत्कालीन प्रधानमंत्री जिया उर रहमान का रहा था। जिया उर रहमान के प्रयासों से ही सा, सार्क की स्थापना हुई थी। सार्क का दोस्तों मुख्यालय है नेपाल की राजधानी काठमांडू में और सार्क के वर्तमान में आठ सदस्य हैं। उन आठ सदस्यों में से सात तो सार्क के संस्थापक सदस्य हैं और आठवां सदस्य अफगानिस्तान बना 2007 के अंदर, यानी अफगानिस्तान सार्क का संस्थापक सदस्य नहीं है और बाकी सात जो सदस्य हैं वो सार्क के संस्थापक सदस्य हैं। अफगानिस्तान सन 2007 में सार्क का नई दिल्ली के अंदर चौदहवां शिखर सम्मेलन हुआ था। उस शिखर सम्मेलन के अंदर अफगानिस्तान को सार्क का सदस्य बनाया गया था। सार्क दोस्तों भारत और भारत के जो पड़ोसी देश है, यानी दक्षिणी एशिया के अंदर जो देश हैं जिनका नक्शा देखो आप देश देख रहे हैं, भारत है, पाकिस्तान है, श्रीलंका है, अफगानिस्तान है, इनसे बना हुआ एक संगठन है। दक्षिणी एशिया के अंदर आने वाले देश और भारत के जो भी पड़ोसी देश हैं उन देशों से मिलकर बना हुआ है सार्क। और सार्क देशों के लिए हम दोस्तों एक बहुत आसान सा अभी देखना ट्रिक याद करेंगे। तो मैं देखो सार्क देशों के लिए आपको ट्रिक बताता हूँ। सार्क के लिए ट्रिक है ए माँ बीबी बनी एसपी सार्क देशों की, यानी इसका ट्रिक है ए माँ बीबी बनी एसपी सार्क देशों की। तो इसमें देख लो ए का मतलब है अफगानिस्तान, माँ का मतलब है मालदीव। यहाँ बी देखो तीन बार आया हुआ है और इसका अर्थ है, एक बी का अर्थ है भारत, एक का है बांग्लादेश, एक का है भूटान, यानी बी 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 तीन बार आया है तो भारत, बांग्लादेश और भूटान। ने का अर्थ है यहाँ पर नेपाल, एस का अर्थ है यहाँ पर श्रीलंका और पी का अर्थ है यहाँ पर पाकिस्तान। तो इस प्रकार देशों, सार्क देशों को याद करने का एक आसान सा तरीका है, ए माँ बीबी बने एसपी सार्क देशों की। यहाँ जो मैंने एसपी शब्द कहा है, एसपी आप जानते होंगे, एसपी जिले का जो सबसे बड़ा पुलिस अधिकारी होता है, सुप्रिटेंडेंट ऑफ पुलिस, उसको एसपी कहा जाता है। तो यहाँ इसने कहा है कि ए माँ बीबी बने एसपी सार्क देशों की। तो आप इसी प्रकार के वीडियो देखते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।